नमस्कार, इंस्पारिंग बरकत, चैनल में आपका स्वागत है। आज हम आपको सुनाएंगे एक राजा और उसकी साथ रानियों की कहानी। बहुत समय पहले एक राजा था। उस राजा की छे रानिया थी। राजा का राज्य बहुत दूर दूर तक फैला हुआ था। राजा बहुत ही दयालू और धार्मिक प्रवरिती वाला था। वो हमेशा अपनी प्रजा की भलाई के लिए काम करता था। वो राज्य की प्रजा को अपनी संतान की तरह मानता था। राज्य की प्रजा भी अपने राजा को बहुत प्रेम करती थी. उसके राज्य की सीमाएं बहुत दूर दूर तक फैली हुई थी. राज्य के राज्य में प्रजा को किसी प्रकार कोई भी दुख नहीं था. राज्य के कोई संतान नहीं थी. इसलिए राज्य को हमेशा यही चिंता लगी रहती थी. संतान प्राप्ती के लिए राज्य एक-एक करके छै शादियां कर चुका था, परंतु अभी तक किसी भी रानी से उन्हें संतान की प्राप्ती नहीं हुई. राजा घर में पूजा पाठ करने के साथ ही, राज्य के सभी मंदिरों में जा जाकर पूजा पाठ करवाते, यग्य करवाते और दान धर्म करते लेकिन फिर भी रानिया मा नहीं बन पाई जैसे जैसे समय बीटता जा रहा था राजा की निराशा भी बढ़ती जा रही थी और एक समय ऐसा आया की राजा बहुत दुखी रहने लगा राजा के दुख से राज्य की प्रजा भी दुखी थी उन्हें भी राजा के समान ही प्रजा पालक और उत्तर आधिकारी पाने की कामना थी, जो पूरी नहीं हो रही थी. उस राज्य के लोग सदा ईश्वर से उनके लिए मन से कामना करते और प्रार्थना करते कि राजा के यहां कम से कम एक पुत्र तो जरूर पैदा हो जाए जो उनके राज्य का आने वाला राजा बने इसके लिए उनकी प्रजा भी देवी देवताओं की आराधना करती थी देवी देवताओं से मनोतियां मांगती थी राजा ने बहुत प्रयास किये कच भी नहीं छोड़ा वो पीर फकीर, साधू सन्यासी सबकी सेवा करते थे परन्तु अभी तक किसी का भी दिया हुआ आशीरवाद राजा को नहीं फला था एक दिन की बात है राजा जंगल में शिकार करने के लिए निकले शिकार करते समय वो एक हिरन का पीछा करते करते जंगल में काफी दूर निकल गए हिरन तो उन्हें मिल नहीं पाया वो हिरन ना जाने कहां छुप गया था राजा काफी देर तक हिरन को जंगल में इधर उधर ढूंडते रहे लेकिन वो हिरन उन्हें कहीं नहीं मिला काफी देर तक इस प्रकार घूमते घूमते राजा को प्यास लग गई थी राजा अपने रास्ते से भी भटक चुके थे फिर भी वो घोडा लेकर आगे बढ़े जा रहे थे चारों दिशाओं में घंगोर जंगल ही जंगल था अचानक उन्हें कहीं से कलकल की आवाद सुनाई पड़ी राजा ने सोचा की लगता है शायद इधर कोई जहरना है जहरने की आवाद सुनते सुनते राजा उसी आवाद की दिशा में चलने लगे कुछ दूर आगे जाने के बाद राजा को वो जहरना दिखाई दे गया जहरने पर पहुंच कर राजा अपने घोडे से नीचे उत्रे और जैसे ही वो पानी पीने लगे अचानक उन्हें वहाँ एक आवाद सुनाई दी आप कौन हैं? क्या आपको दिखाई नहीं देता कि मैं यहाँ नहा रही हूँ? आप यहाँ कैसे आ गए? राजा ने चौंक कर पीछे मुड कर देखा सचमुच अपनी प्यास के आगे उन्हें दिखाई नहीं दिया कि एक लड़की जहरने में नहा रही थी उन्होंने जल्दी से अपनी आँखें दूसरी तरफ फेर ली और कहा मुझे बहुत प्यास लगी थी इसलिए मैं पानी पीने आ गया मुझे क्षमा करें मैंने आपको नहीं देखा यदि आप बुरा नहीं माने तो मैं पानी पीलू और फिर मैं यहाँ से चला जाऊंगा वैसे भी मैं रास्ता भटक गया हूँ आप कौन है और इस घने जंगल में अकेली कैसे है राजा के प्रश्न का उत्तर देते हुए वो लड़की कहने लगी मैं यहीं पास के गाव में रहती हूँ रोज यहाँ आती हूँ और इसी जहरने में नहाती हूँ यह जहरना और नदी जंगल के बीच में है इसलिए यहां कभी कोई नहीं आया मैं तो निश्चिन्थ होकर नहा रही थी मुझे नहीं पता था कि आप यहां आ जाएंगे आप मेरी तरफ पीच करके पानी पी लीजिए और थोड़ी देर उधर रोख जाएए थोड़ी देर में मैं आपको रास्ता बता दूंगी राजा पानी पी कर वहां से कुछ दूर जाकर एक पेड़ की छाव में उधर की तरफ पीच करके खड़ा हो गया इधर वो लड़की जल्दी जल्दी नहा कर एक चटान की ओठ में जाकर कपड़े बदलने लगी और कुछ ही देर में वहां से निकल कर राजा के पास आ गई राजा के पास आकर वो कहने लगी आपको और पानी पीना है तो पी लीजिए राजा ने कहा नहीं नहीं पानी तो मैंने पी लिया है अब तु मुझे अपना परिचे दो और मेरी मदद करो लड़की कहने लगी मैंने अपने घर ले जाने के लिए कुछ फल तोड रखे हैं आपको भूख लगी होगी आप उन्हें खा सकते हैं क्या आप उन फलों को खाएंगे अगर खाना चाहोगे तो मैं आपको दे दूँगी ये कहकर वो लड़की राजा का जवाब सुने बिना ही तोकरी में बंधे हुए फल निकाल कर ज़रने के पानी में धोकर खाने के लिए राजा को देने लगी राजा लगातार मंत्र मुगध होकर उसे देख रहा था राजा देखता है कि उसने बहुत सलीके से पत्ते पर फल रखे राजा उन फलों को लड़की से ले लेता है और उस लड़की से पूछता है क्या तुम नहीं खाओगी लड़की कहती है नहीं आप अतिती हैं आप खाये फल खाते हुए राजा ने लड़की से कहा कि अभी तक आपने अपने बारे में कुछ नहीं बताया है मैं तुम्हारे बारे में भी जानना चाहता हूँ लड़की कहती है मेरा नाम रूपा है मैं यही पास के गाव में रहती हूँ मेरे गाव का नाम कोट सी है मेरे परिवार में सिर्फ मेरी मा है हम लोग जंगल से फल और लकडियां ले जाते हैं और उसी को बेचकर अपना गुजारा कर लेते हैं घर के पास थोड़ी सी जमीन है हम लोग उसमें कुछ अनाज और सबजियां उगा लेते हैं जिससे हमारा खर्चा चल जाता है इसके बाद उस लड़की ने कहा कि मैंने तो अपने बारे में आपको सब कुछ बता दिया है अपने बारे में भी आप कुछ बताएए आप कौन है? राजा ने एक पल के लिए कुछ सोचा और फिर बोला कि जब मैं अगली बार मिलने आऊंगा तब बताऊंगा इसके बाद रूपा ने राजा को रास्ता बता दिया राजा अपनी राजधानी जाने से पहले रूपा से कहने लगा रूपा तुमने ये तो बताया ही नहीं कि मैं तुम्हें दोबारा कहां मिल सकता हूँ रूपा कहने लगी आप मुझसे क्यूं मिलना चाहते हैं? राजा कहने लगा बस तुम्हें देखकर तुमसे बाते करने की इच्छा होती है इसके बाद रूपा हसते हुए बोली मैंने आपको बताया तो था कि मैं रोज यहां आती हूँ सुभा लकडियां ले जाकर मा को दे देती हूँ फिर फल लेकर जाती हूँ उसके बाद खाना खाकर हम सबजी और फल बेचने के लिए बजार जाते हैं मैं आपको रोज इस समय यहां मिलूंगी या फिर यदि आप चाही तो आप मेरे गाव में भी आ सकते हैं। उसके बाद राजा वहां से चल पड़ा और अपनी राजधानी आ गया। लेकिन राजा रूपा पर मोहित हो गया था इसलिए वो बेचैन रहने लगा। उसे बार बार रूपा से मिलने की इच्छा होती। वो समझ नहीं पा रहा था कि छे छे रानियों के रहते उसका दिल रूपा की ओर क्यूं खींचा चला जा रहा है। जब उसके लिए सहन करना कठिन हो गया, तब उसने जंगल में घटी ये सारी बाते अपने मंत्री को बताई। मंत्री जी ने कहा महराज यदि आप चाहते हैं तो आप उस लड़की से विवाह क्यूं नहीं कर लेते। हो सकता है उनसे ही हमारे राज्य को उत्तराधिकारी मिल जाए। मंत्री का ये सुझाव सुनने के बाद अगले ही दिन राजा अपने मंत्री को साथ लेकर रूपा से मिलने के लिए चल पड़ा। जहरने के पास पहुंचकर उसने रूपा को आवाज दी। रूपा जहरने पर नहीं थी। कई बार आवाज देने के बाद वो वहीं रुक गए। काफी देर इंतजार करने के बाद भी, जब उन्हें रूपा दिखाई नहीं दी तो, राजा ने मंत्री जी को भी बुलाया, और कहा आज रूपा दिखाई नहीं दे रही है। लगता है या तो आज रूपा आई नहीं है, या फिर आकर वापस चली गई है। परंतु उसने कहा था कि वो रोज यहां आती है, तो अब तक आई क्यूं नहीं? मंत्री जी कहने लगे, महराज क्यूं न हम लोग उसके गाव चले? राजा कहने लगे हा लगता है यही ठीक रहेगा। रूपा चुपचाप अपनी जोपडी में बैठी हुई थी, राजा ने आवाज लगाई, रूपा तुम क्या कर रही हो? बाहर आओ, देखो मैं तुमसे मिलने आया हूँ। मैंने जहरने के पास तुम्हारी बहुत प्रतीक्षा की, परन्तो क्या आज तुम फल लेने नहीं गई थी? आवाज सुनकर रूपा बाहर आई, उसकी आँखें आशूओं से भरी हुई थी, राजा ने पूछा रूपा, क्या हुआ? तुम क्यूं रो रही हो? अब तक दो अजन्बियों को घोडे पर सवार देखकर इकठे हुए ग्रामेनों में से एक ने कहा, बाबु जी, इसके अपनों में सिर्फ इसकी एक मा ही तो थी, और वो भी चल बसी. उसे सर्प ने डस लिया था, और अब ये बेचारी अकेली रह गई है. आप ही बताए कि अब ये बेचारी रोए नहीं तो क्या करे? आप लोग कौन है? मंत्री जी ने राजा का परिचे दिया और मंत्री की बात सुनकर पूरे गाव में खलबली मच गई. सभी ने मिलकर राजा का दिल से स्वागत किया. राजा ने गाव के मुखिया से कहा, मैं रूपा से विवा करना चाहता हूँ. क्या आप लोगों को कोई आपत्ती है? मुखिया जी ने कहा कि नहीं हमारी बेटी राजरानी बनेगी. हमारे तो भाग्या खुल गए. ये गाव अब आपकी ससुराल होगी. इस से अधिक हमें और क्या चाहिए? गाव वालों ने जल्दी जल्दी सारी त राजलक्ष्मी. राजा और मंत्री जी, नई रानी राजलक्ष्मी को लेकर अपनी राजधानी वापस जाने के लिए तयार थे. गाव वालों ने रुन्धे गले और नम आखों से गाव की बिटिया रूपा को विदा किया. राजलक्ष्मी राजा के साथ अपनी ससुराल राजमहल में आ गई. राजा की नई रानी को देखकर उसकी दूसरी छे रानिया इरश्या से जलकर राख हुई जा रही थी. उन्होंने मन से दुखी होने के बाद भी अपने आपको खुश दिखाते हुए राजलक्ष्मी का स समय राजलक्ष्मी के साथ ही व्यतीत होता था. राजलक्ष्मी भोली भाली और मासूम दिल की थी. वो अपनी सोतन के मन में छिपी हुई अपने प्रती इरश्या को पहचान नहीं पा रही थी. वो नहीं जानती थी कि उसकी सोतने उससे कितनी नफरत करती है. वो उन्हें अ साथ राजा के विवाह को भी काफी समय बीट गया, लेकिन फिर भी उन्हें कोई संतान नहीं हुई. एक बार एक सन्यासी महाराज उस राज्य से गुजर रहे थे. वो सन्यासी उस इलाके में बहुत ही प्रसिद्ध थे. जब मंत्री जी को उन सन्यासी महाराज के बारे में पता लगा तो वो राजा के पास आया और बोला कि महाराज वे सन्यासी बहुत ही बड़े महात्मा है. क्यों न एक बार उन्हें राजदरबार में बुलाकर उनसे इस परेशानी का हल पूछा जाए. राजा मंत्री की बात से सहमत हो गए और उन्होंने उसे कहा कि सन्यासी मह महाराज को आदर से महल में बुलाया जाए. जब वे महात्मा महल में पहुंचे तो राजा ने उनका बहुत आदर सतकार किया और उन्हें अपनी परेशानी के बारे में बताया. राजा ने अपनी सभी रानियों को भी राजदरबार में ही बुला लिया. महात्मा ने उस समय कुछ भी ना कहते हुए महराज से कुछ दिन के लिए महल में रुखने की आग्या मांगी जिसे राजा ने खुशी-खुशी स्विकार कर लिया और अपने सेवकों को आग्या दी की महात्मा जी का रहने का उचित प्रबंध किया जाए राजा ने अपनी सभी रानियों से भी कहा कि महात्मा जी का पूरा आदर सतकार होना चाहिए बड़ी रानियों ने महात्मा के फटे पुराने कपडे देखे तो उन्हें अच्छा नहीं लगा वे सभी महात्मा के फटे कपडों की ओर देखती और किसी न किसी बहाने उनकी सेवा करने से इनकार कर देती छोटी रानी राजलक्ष्मी महात्मा का पूरा आदर सतकार करती शायद जंगल में पली बढ़ी होने के कारण उसे इस बात का कोई घमंड नहीं था की वो इस राज्य की रानी है उसने मन लगा कर महात्मा की सेवा की कुछ दिनों बाद महात्मा जाने के लिए तयार हो गए जाने से पहले उन्होंने सभी को आशिर्वाद दिया अंत में सबसे छोटी रानी राजलक्ष्मी को अपने पास बुला कर बोले की बेटी तुमने मेरी बहुत सेवा की है मेरा बहुत ध्यान रखा है बहुत जल्द ही तुम्हें संतान की प्राप्ती होगी और इस महल में बच्चों की आवाद सुनाई देगी ये सुनकर राजा और रानी राजलक्ष्मी बहुत खुश हो गए उन्हें इस प्रकार आशिरवाद देकर महात्मा चले गए और सचमुच कुछ ही दिनों के भीतर छोटी रानी गर्भवती हो गई कुछ ही दिनों में राजलक्ष्मी ने राजा को शुब समाचार दिया कि वो पिता बनने वाले थे रानी गर्भवती थी ये समाचार सुनने के बाद राजा की खुशी का पारावार नहीं रहा अब तो राजा रानी राजलक्षमी का और भी ज्यादा ध्यान रखने लगे राजलक्षमी को किसी तरह की कोई तकलीफ ना हो ये सोचकर उन्होंने राजमहल में सभी दासियों को उनकी इच्छा पूरी करने के निर्देश दे दिये उन्होंने कुलगुरु को भी यह निर्देश दिया कि वो प्रतिदिन रानी को धार्मिक और प्रेरक कहानियां सुनाए इस समाचार से पूरे राज्य में खुशी की लहर दोड़ गई पूरे राज्य में लोग खुशियां मनाने लगे चारों तरफ बधायों की धूम मची थी सभी लोग खुश थे की राज्य को वारिस मिलने वाला है परन्तु बड़ी छेह रानियां तो जलकर राख हो गई थी ये छेह की छेह रानियां आपस में विचार करने लगी की अब क्या होगा अब तो वो सब यही सोच रही थी की छोटी रानी तो पहले ही राजा को बहुत प्यारी है बच्चा होने के बाद तो इसका और अधिक ध्यान रखा जाएगा यही परेशानी हो जाएगी उसके बाद हम सभी का तो कोई महत्व ही नहीं रह जाएगा और यह हमें दासी की तरह समझेंगी इस तरह से वे आपस में सलाह करके हमेशा रानी राज लक्षमी को परेशान करने का प्रयास करती परंतो उनका कोई भी प्रयास सफल नहीं हो पाता था कभी कुलगुरु के लोग रास्ते में आ जाते तो कभी प्रजा और कभी दासियां तो कभी स्वयम राजा ही उनके रास्ते की रुकावट बन जाते इस तरह समय बीत रहा था और रानी की गर्भावस्था का समय भी लगभग पूरा होने को था तभी अचानक राज्य की सीमा पर विद्रोहियों ने विद्रोह कर दिया उनके विद्रोह को दबाने के लिए सेनापती को भेजा गया जो की अपने काम में असफल रहे तब राज्य की सीमा पर स्वयम राजा को ही जाना पड़ा राजा ने अपनी बड़ी राणी को छोटी राणी राजलक्ष्मी की उचित देखभाल करने का निर्देश दिया और वैर विद्रोह को दबाने के लिए सेना लेकर महल से निकल पड़े राजा के जाते ही बड़ी राणीयों को सुनहरा अवसर मिल गया था अब वे छोटी राणी को गलत बातें बतलाती रहती और छोटी राणी से वैसे ही काम करवाती जिससे उनके गर्भ को नुकसान पहुँचे दिन में एक बार कुलगुरु आते और पाठ करके चले जाते कुलगुरु छोटी रानी को धैर्य बंधाते और उनसे मधुर बाते करते हुए बच्चे के लिए आवश्यक सावधानियां बतला कर चले जाते रानी राजलक्ष्मी समझ नहीं पा रही थी कि कुलगुरु और बड़ी रानियों की बाते अलग-अलग क्यूं है आखिर सही कौन है दोनों की बाते एक दूसरे से बिलकुल विपरीथ है वो सोचती कुलगुरु तो पुरुष है और रानियां तो महिलाएं है महिलाओं की बातें पुरुष कहां समझ पाएंगे इसलिए जो बड़ी रानियां कहती है वही सही है उसे यही लगता की बड़ी रानियां गलत तो नहीं बोलेगी इसलिए वो आखें बंद करके बड़ी रानियों की हर बात मानती रही एक दिन रानी को प्रसव पीड़ा शुरू हो गई उसने बड़ी रानी से कहा की दीदी मुझे बहुत तकलीफ हो रही है कुछ उपाए करें प्रसव कैसे होगा समय पूरा हो गया था बड़ी रानी के मन में बहुत ज्यादा इर्श्या हो रही थी वो सोच रही थी कि अभी से इसका इतना ध्यान रखा जाता है बच्चे पैदा होने के बाद न जाने कितना ज्यादा आदर होगा ये सोचकर बड़ी रानी छट पटा रही थी लेकिन छोटी रानी को इस प्रकार मदद मांगते देखकर उसके मन में तरह तरह के शड्यंत्र पैदा होने लगे उसने बहुत मीठे शब्दों में छोटी रानी से कहा तुम चिंता मत करो मैं कुछ करती हूँ मैं दाई को बुलाती हूँ तब तक तुम ऐसा करो की देखो वो सामने कोठरी है तुम उसमें अपना सिर डाल कर खड़ी हो जाओ इससे तुम्हें आराम मिलेगा और प्रसव आराम से हो जाएगा तब तक दाई भी आ जाएगी राजलक्ष्मी को ऐसा कहकर बड़ी रानी वहां से चली गई उसने राजमहल की दाई को बुला भेजा उसे धेर सारा धन देकर और कुछ समझा कर अपने साथ शामिल कर लिया इसके बाद दोनों मिलकर इंतजार करने लगी दूसरी और बड़ी रानी के जाने के बाद रानी राजलक्ष्मी कोठरी में सिर डालने लगी कोठरी उची होने के कारण रानी का सिर कोठरी के अंदर नहीं पहुंच सका ये देखकर वो सोचने लगी की अब वो क्या करे उसने कभी किसी का प्रसव होते हुए देखा नहीं था, इसलिए वो कुछ जानती भी नहीं थी तभी उसने सामने एक पानी का घड़ा देखा और सोचा कि यहां पर यह जो पानी पीने का घड़ा रखा है, वो भी तो मिट्टी का ही है मैं इसी में अपना सिर डाल लेती हूँ, क्योंकि बड़ी बेहनों ने उसे गलत तो कहा नहीं होगा जरूर प्रसव का यही तरीका होता होगा, वो घड़े से पानी फेट कर उसी में अपना सिर डालने लगी उसका सिर घड़े के अंदर भी नहीं जा रहा था वो आँखें बंद किये हुए घड़े के उपर सिर रखकर वहीं पास में बैठ गई और दर्द के कारण चिलाती रही लेकिन उसे देखने वाला वहाँ पर कोई नहीं था दूसरी तरफ बड़ी रानी और दूसरी रानियों ने अपनी विश्वास पात्र दाई से कहा कि तुम छोटी रानी के कमरे के बाहर जाकर खड़ी रहो और देखती रहो कि वहाँ कोई दूसरा जान नहीं पाए दाई कमरे के बाहर खड़ी हो गई छोटी रानी पीरा से कराह रही थी भगवान की कृपा से छोटी रानी ने एक-एक करके साथ बच्चों को जन्म दिया उनमें छेह लड़के और एक लड़की का जन्म हुआ बहुत ज्यादा पीरा के कारण रानी बेहोश हो गई और घड़े के पास ही लुढ़क गई चोटी रानी के साथ सभी छोटी रानियां भी वहाँ आ चुकी थी वो सभी ये देखकर हैरान थी कि छोटी रानी ने एक साथ साथ बच्चों को जन्म दिया है और सभी बच्चे बिलकुल स्वस्थ और तंदुरुस्थ हैं उन्होंने उस दाई से कहा कि तुम जल्दी से जाओ और कुछ इट पत्थर के टुकडों को लेकर आओ दाई जल्दी से इट पत्थर के टुकडों को लेकर आ गई उसके बाद बड़ी रानी ने दाई से कहा कि तुम यहां से इन सभी बच्चों को ले जाओ और जंगल में ले जाकर इन्हें मार कर जमीन के नीचे दफन कर देना हमने जो तुम से सोने और चांदी के सिक्के देने का वादा किया है वो बहुत जल्दी ही तुम्हें मिल जाएंगे दाई बहुत खुश हो गई और वो सभी बच्चों को लेकर वहां से चली गई उसके जाने के बाद सभी रानियों ने मिलकर वहां से बच्चों के होने के सारे निशान साफ कर दिये बच्चों के स्थान पर उन्होंने इट पत्थर के टुकडे वहां रख दिये घड़े को तोड़कर उसके टुकड़े भी वहाँ पर छोड़ दिये और इसके बाद सभी रानिया अपने कमरे में आ गई थोड़ी देर बाद ही दाई वापस वहाँ उनके पास पहुँच गई बड़ी रानी ने उससे पूछा क्या हुआ? क्या तुमने उन्हें मार कर जमीन में दबा दिया है? दाई के हां कहने पर सभी रानिया बहुत खुश हुई और उन्होंने उसी समय उसे इनाम के रूप में बहुत सारे सोने और चांदी के सिक्के दे कर विदा किया इस प्रकार अपना सारा काम पूरा करने के बाद सभी रानिया छोटी रानी राजलक्ष्मी के पास आई और उसके उपर पानी के छीटे मार कर छोटी रानी को होश में लाई होश में आने के बाद रानी बहुत कमजोरी महसूस कर रही थी उसने बड़ी रानियों से पूछा कि मेरे बच्चे कहां है और मुझे लड़का या लड़की क्या हुआ है पास पड़े इट और पत्थरों की ओर इशारा करते हुए रानी ने कहा कि ये देखो तुमने इन इट और पत्थरों को जन्म दिया है छोटी रानी राजलक्ष्मी यह सुनकर आश्चर्य चकित थी कि ऐसा कैसे हो सकता है कि मैंने इट और पत्थरों को जन्म दिया है छोटी रानी के पास इट और पत्थर के टुकडे पड़े हुए थे उसने रोते हुए कहा कि इट और पत्थर ऐसा कैसे हो सकता है नहीं यह नहीं हो सकता बच्चा तो जरूर हुआ होगा बड़ी रानियों ने कहा तो क्या हमने उसे कहीं छुपा दिया है यहीं तो है जिसे तुमने जन्म दिया है लो अब तुम इन्हें संभाल कर रखो ऐसा कहकर उन्होंने सारी ईट और पत्थर के टुकडों को एक थैले में भर दिया अब उन्हें राजा के आने की प्रतीक्षा थी छोटी रानी बहुत ही आश्चर्य चकित और परेशान थी वो समझ नहीं पा रही थी कि ऐसा कैसे हो सकता है जल्दी ही सभी रानियों ने यह बात पूरे महल में फैला दी की छोटी रानी ने बच्चों के बदले इट और पत्थरों को जन्म दिया है कुछ समय बाद राजा भी युद्ध जीत कर अपने नगर को वापस आ गए उनके स्वागत में भव्य तैयारियां की गई राजा अब राज भवन में आये तो पत्रानी सहित सभी रानियों ने उनका स्वागत किया छोटी रानी का चहरा उदास था परन्तो दूसरी रानियां बहुत खुश दिखाई दे रही थी राज महल में ऐसा माहौल देखकर राजा को बहुत आश्चर्य हुआ छोटी रानी का उदास मुख देखकर उन्होंने पूछा रानी राजलक्ष्मी क्या बात है आप दुखी नजर आ रही है इस पर छोटी रानी राजलक्ष्मी के कुछ भी कहने से पहले ही बड़ी रानी ने जवाब दिया कि महाराज वो दुखी कैसे नहीं रहे इनका भेद जो खुल गया है जब राजा को कुछ समझ नहीं आया तो उसने बड़ी रानी से पूछा की आपका ये सब कहने का क्या मतलब है राणी बताये तो सही क्या हुआ, राणी का प्रसव हुआ या नहीं राजा की बड़ी राणी जो पट्रानी थी, उसने झूटे दुख का दिखावा करते हुए कहा महाराज, हम तो चले गए हमें तो बहुत बड़े धोखे में रखा गया महाराज ये राजलक्ष्मी मासूम चहरे वाली यह तो बहुत ही चलने वाली और धोखे बाज निकली महाराज ये हमें गर्भवती होने का धोखा देती रही ये गर्भवती नहीं थी बस दिखावा करती रही और इसने हमें धोखे में रखा गर्ब होने पर कुछ तो होता इन्हें तो इट और पत्थर पैदा हुए हैं वो इट और पत्थर इन्हीं के कमरे में रखे हुए हैं आप जाकर स्वयम देख लीजिए पत्रानी राजा और रानी राजलक्षमी को राजलक्षमी के कक्ष में लेकर गई और उन्हें इट और पत्थरों के टुकडों को दिखाया राजा इट और पत्थरों के टुकडों को देखकर आश्चर्य चकित थे उन्होंने कहा ये कैसे हो सकता है मानव गर्ब से ये इट और पत्थर कैसे पैदा हो सकता है बड़ी रानी पत्रानी कहने लगी महराज वही तो हम भी कह रहे हैं कि इसमें हमारे साथ गर्भवती होने का नाटक किया था हम भी तो उम्मीद लगाए बैठे थे सभी को यह उम्मीद थी कि राज्य का वारिस मिलेगा इसके साथ ही हमें भी तो माता होने का सौभाग्य मिलता परन्तु ऐसा कुछ भी नहीं हुआ बड़ी रानी के इस प्रकार कहने पर राजा को उसकी बातें ठीक लगने लगी राजा को भी लगा कि रानी ने सभी को धोखा दिया है अब राजा क्रोध में भरकर रानी राजलक्ष्मी की ओर पलट गए और पूछा बताईए रानी आपने हमें इतना बड़ा धोखा क्यूं दिया हमें चलने की आपकी हिम्मत कैसे हुई यदि आप ऐसा ना करती तो हम इसे विधी का विधान मानकर संतोश कर लेते की हमारे भाग्य में संतान सुख है ही नहीं लेकिन आपने तो हमें हमारे जीवन की सबसे बड़ी आशा दिखा कर हमारी आशा पर पानी फेर दिया हम तो आपके मासूम चहरे पर मोहित होकर आपको अपनी रानी बना कर लेकर आये थे हमने आपको इतना प्यार, आदर और सम्मान दिया परन्तु आप उस सम्मान की योग्य नहीं है आपने हमें धोखा देने से पहले इस सब के बारे में एक बार भी नहीं सोचा हमें आपसे ऐसी उम्मीद बिलकुल भी नहीं थी लेकिन आपने जो छल हमसे किया है, उसका दंड तो हम आपको अवश्य देंगे आज से आप हमारी रानी नहीं बलकी महल की नौकरानी होगी जाये हमारे सामने से अभी चली जाये, वरना क्रोध में मैं ना जाने क्या कर बैठूं राजा के ऐसे शब्द सुनकर छोटी रानी बहुत दुखी हुई, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती थी वो उस कक्ष से बाहर चली गई और एक तरफ बैठ कर रोने लगी इस घटना के बाद तो राज महल में छोटी रानी का जीवन बहुत मुश्किल हो गया बड़ी रानी और बाकी सभी रानियां उसके साथ बहुत बुरा व्यवहार करती महल की नौकरानियों से भी अधिक काम उनसे लिया जाता उनको महल की सफाई के काम में लगा दिया गया रानी दुख ही बहुत हो गई और उसके दुख हर गुजर रहे दिन के साथ बढ़ते ही जा रहे थे पर वो सब कुछ सहने के अलावा क्या कर सकती थी उनके पास कोई ऐसा सबूत नहीं था जिससे वो अपनी गर्भावस्था को प्रमानित कर पाती वो जानती थी कि वो सच में गर्भवती थी उन्हें यह आश्चर्य होता था कि उनके बच्चों का क्या हुआ कई बार उनके मन में इच्छा होती कि वो राजमहल को छोड़ कर अपने गांव चली जाए और अपनी पुरानी दिन चर्या आरंभ करें अब उसे अपनी पुरानी जिन्दगी की बहुत याद आती परंतु वो ये सोचकर अपना विचार बदल देती की उसके रानी बनने पर उसके गांव वाले कितने खुश थे वो सोचती अब वो वहाँ जाकर किस मुह से अपने दुर्भाग्य की कथा उन्हें कहे इस तरह समय बीटता रहा और काफी समय के बाद एक दिन जब राजा दर्बार में बैठे राज्यकार्य में व्यस्त थे की तभी एक प्रेरी ने उनके पास आकर सूचना दी प्रेरी ने कहा महराज मनसुखा गांव के प्रधान जी आपसे मिलना चाहते हैं राजा ने ग्राम प्रधान को बुलाने की आग्या दे दी मनसुखा गांव के ग्राम प्रधान ने आकर राजा को जुक कर पूरे सम्मान के साथ अभिवादन किया और आदेश की प्रतीक्षा में खड़ा हो गया राजा ने कहा ग्राम प्रधान जी कहिए आपकी क्या समस्या है ग्राम प्रधान कहने लगा महाराज आपके शासन में किसी को कोई समस्या हो ही नहीं सकती राज्य में और हमारे गाव में सभी राजी खुशी है आज मैं यहां आपके पास एक आश्चर्य जनक और चमतकारिक घटना के बारे में बताने के लिए आया हूँ जिसके बारे में जानकर हम सब गाव वालों की तरह आप भी बहुत ही हैरान रह जाएंगे महराज मुझे लगा कि आपको इसके बारे में पता होना चाहिए इसलिए मैं यहां चला आया राजा कहने लगे प्रधान जी ऐसी कौन सी चमतकार पूर्ण घटना हुई है उसके बारे में हमें बताईए प्रधान कहने लगे महाराज हमारा गांव जंगल के पास में है वहां बहुत से पेड़ पौधे हैं लेकिन पिछले कुछ समय से हम वहां एक स्थान पर एक चमपा के फूल और कई बांस के पौधों को देख रहे हैं ये पौधे अप उगाए हैं इन पौधों को किसी ने भी नहीं लगाया शुरू में तो हमें से किसी ने भी उन पर विशेश ध्यान नहीं दिया परन्तु अब हम उनके बारे में सोचने के लिए मजबूर हो चुके हैं महाराज, उन उचे बांस के पौधों के बीच में चम्पा का पौधा ऐसा लगता है, जैसे बांस के पौधों के द्वारा घेरा डाल कर चम्पा के पौधे की सुरक्षा की गई हो उन्हें देखकर ऐसा लगता है कि जैसे वे बांस के पौधे खासतोर पर उस चम्पा के पौधे की सुरक्षा के लिए ही लगाए हो परन्तु महाराज ये भी एक सत्य है कि उन पौधों को हमारे गाव के किसी भी व्यक्ती ने नहीं लगाया है ये सभी पौधे एक साथ अपने आप ही उगाए है महाराज इससे भी बड़ी आश्चर्य की बात ये है कि ये चम्पा का पौधा फूलों से लदा हुआ है परन्तु किसी के भी तोने से इसका फूल तूटता नहीं है चम्पा के पौधे से जो फूल नीचे गिरते हैं हम उन्हें उठा लेते हैं वे फूल बहुत ही सुगंधित हैं परन्तु महाराज यदि कोई भी व्यक्ती फूल तोड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाता है तो चम्पा के सारे फूल आकाश की तरफ को काफी उचे हो जाते हैं महाराज इतना ही नहीं उनमें से मानव की आवाज भी आती है चम्पा और बांस के सभी पौधे आपस में मानव की आवाज में बाते करते हैं ग्राम प्रधान की ये सभी बाते सुनकर राजा आश्चर्य चकित हो गए। राजा के साथ साथ सभी दर्बारी भी हैरान थे। राजा ने कहा की ऐसा कैसे हो सकता है। पौधे मानव आवाज में कैसे बोल सकते हैं। ठीक है ग्राम प्रधान जी, आप हमें ये बताए की वो पौधे बाते करते हुए क्या कहते हैं। ग्राम प्रधान कहने लगे महाराज। जब कोई भी व्यक्ति फूल तोडने के लिए चंपा के पौधे की और हाथ बढ़ाता है तो चंपा के पौधे से आवाज आती है कि बांस भाईया, ये इस गाम के ग्रामीन फूल तोडने आ आकाश। इसके बाद उन बांस के पौधों में से आवाज आती है ना बहना लगजा आकाश। इसके बाद चंपा की डालिया इतनी उची हो जाती है कि कोई भी इंसान उन तक नहीं पहुंच पाता। लंबे डंडे से भी चंपा के फूल तक पहुंचना संभव नहीं परंतु प्रतिदिन सुभा के समय चंपा के फूल जमीन में बिखरे मिलते हैं जो की बहुत ही सुगंधित होते हैं। जन तो कोई भी व्यक्ति एक भी फूल नहीं तोड़ पाया। सभी असफल रहे महाराज। अब तो सभी लोगों ने उस चंपा के पौधे को आकाश चंपा के पौधे के नाम से बुलाना शुरू कर दिया है। राजा ने ग्राम प्रधान की ये सभी बाते सुनने के बाद हैरान होकर मंत्री को आदेश दिया। मंत्री जी आप खुद जाकर देखिए वो किस प्रकार के पौधे हैं और इसके बारे में हमें पूरी जानकारी दीजिए। मंत्री जी ने कहा जी महराज मैं स्वयम जाकर देखता हूँ। मंत्री जी उसी समय ग्राम प्रधान को लेकर दर्बार से बाहर निकल गए। राजा और सारे दर्बारी आश्चर्य में पड़े ये सब सुन और देख रहे थे। वे समझ नहीं पा रहे थे कि आखर सच्चाई क्या है। मंत्री के वहां से जाने के बाद राजा भी यह सोचकर अपने राज्य कार्य में व्यस्त हो गए कि मंत्री जी गए है। वो सब कुछ पता लगा कर आ जाएंगे। राज मेहल से निकल कर जब मंत्री जी ग्राम प्रधान जी के साथ उन पौधों के पास पहुँचे तो सभी ग्रामीन भी वहां पर इकठा हो गए। सुबह का समय था। मंत्री जी, ग्राम प्रधान और गाव के लोग आकाश चमपा के पौधे के पास पहुँच चुके थे। वहां पहुँचते ही चमपा के फूलों की गंद उनके नाक के नथुनों में प्रवेश कर गई। चमपा की सुगंध से वे सम्मोहित से हो गए। चमपा के पौधे के पास पहुँच कर मंत्री जी ने देखा की ग्राम प्रधान के बताय अनुसार वहां पर एक चमपा का पौधा था और कई बांस के पौधे थे। चम्पा का पौधा बिलकुल बीच में था और बांस के पौधे उसे अपनी सुरक्षा के घेरे में लिये हुए खड़े थे। चम्पा के डालियां सामान्य उचाई पर थी जिसे मंत्री जी आराम से अपने हाथ से पकड़ कर छू सकते थे और फूल भी तोड सकते थे। तभी वहां पर मौझूद सभी लोगों को चम्पा के पौधे से निकलती हुई एक मानव आवाज सुनाई दी जिसे सुनकर मंत्री जी के आगे बढ़े हाथ जहांके तहां रुक गए। वह आश्चर्य चके थो उठे। वह देख रहे थे कि यह आवाज चम्पा के पौधे से आई थी। चम्पा के फूल के पौधे से आवाज आई थी कि यह बांस भईया। हां बहन चम्पा यह किनारे की ओर से बांस में से आई। उसके बाद चम्पा के पौधे से आवाज आई। हमारे मंतरी जी फूल तोने आई हैं क्या मैं टूटू या लग जाऊं आकाश। आवाज स्पष्ट सुनाई दे रही थी। आश्चर्य। सभी बांस के पौधों में से एक साथ आवाज आई जो बिलकुल साफ सुनाई दे रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे पांच-छे लोग एक साथ बोल रहे हो। इन आवाजों को सुनकर मंतरी जी आश्चर्य चकित हो गए। ऐसे लग रहा था जैसे उनके हाथों के साथ साथ उनका दिमाग भी सुनना हो गया हो। और जब वे इन आवाजों को सुन रहे थे। लेकिन इन्होंने अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं की। इसलिए इनके सामने जुकना नहीं। एक भी फूल का स्पर्श इन्हें नहीं करने देना। इसलिए बेहन चमपा लग जा आकाश और आश्चर्य चमपा की सभी डालियां इतनी उची हो गई कि अब मंत्री जी किसी भी तरह से उसके एक भी फूल को नहीं चू सकते थे। मंत्री जी ने चमपा के फूल तोड़ने का बहुत प्रयास किया, लेकिन बहुत कोशिश करने के बाद भी वो एक फूल भी नहीं तोड़ सके। बांस के पौधों में से अब जो आवाज आ रही थी, वो मंत्री जी से कह रही थी कि जाए मंत्री जी अपने राजकार्य का संचालन कीजिए। आप किसी इनसान की जिम्मेदारी लेने की योग्य नहीं हैं। मंत्री जी आप अपनी जिम्मेदारी पूरी तरह से निभाते नहीं हैं। हमारी द्रिष्टी में आपने अपराद किया है। उनकी बात सुनकर मंत्री जी आश्चर्य चकित थे। एक और तो उन्हें इस बात का आश्चर्य हो रहा था कि ये पौधे मनुष्य की आवाज में बात कैसे कर रहे हैं। वहीं दूसरी और वह ये सोचकर भी हैरान थे कि वह सचमुच रानी राजलक्ष्मी को दिन में केवल एक बार देखकर आ जाते थे। ये बात सच तो थी लेकिन उन्हें ये समझ नहीं आ रहा था कि ये बात इन पौधों को कैसे पता चली और वे आत्मगलानी से भरूठे क्योंकि उन्हें गर्भावस्था के अंतिम समय में रानी की देखभाल तथा प्रसव अपनी निगरानी में करवाना चाहिए था। अब उन्हें यह महसूस हो रहा था कि सही में उन्होंने अपनी जिम्मेदारी सही धंग से पूरी नहीं की। अब वो यह सोचने पर मजबूर हो गए कि क्या रानी राजलक्ष्मी के साथ कुछ बड़ा शड्यंत्र हुआ है। क्या कुछ ऐसा है जो वे नहीं जानते हैं। आखिर ऐसी क्या बात है। उन्होंने पौधों से पूछा की आप ही हमें बताईए हमसे क्या गलती हुई है और हमारे द्वारा हुई उस गलती का क्या प्रायश्चित हो सकता है जिससे हमारी भूल सुधारी जा सके। परन्तु उसके बाद उन पौधों में से कोई आवाज नहीं आई। मंत्री जी पौधों से बात करने का बार-बार प्रयास करते रहे। उन्होंने पौधों से कई प्रकार के प्रशन पूछे लेकिन उन्हें पौधों की तरफ से कोई उत्तर नहीं मिला और नहीं अब पौधों की तरफ से कोई भी आवाज आई। लेकिन चम्पा की डालियां अभी भी उंचाई पर थी, इसलिए मंत्री जी बहुत परेशान थे। मंत्री जी को उनके प्रश्णों के उत्तर नहीं मिले थे। निराश होकर मंत्री जी वहां से वापस जाने लगे। वहां से लोटने से पहले उन्होंने गांव वालों से कहा, मैं इस बात को महाराज से अवश्य कहूंगा और मुझे पूरा विश्वास है कि मेरी बात सुनने के बाद महाराज इस रहस्य का पता करने के लिए यहां अवश्य आएंगे। इसके बाद मंत्री जी वहां से अपनी राजधानी वापस आ गए। राज महल वापस आकर उन्होंने महाराज को सारी बातें बताई और कहा कि महाराज मुझे लगता है कि राज महल में कुछ शड्यंत्र तो अवश्य हुआ है। अब मुझे तो अपने उपर गलानी हो रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं राजरानी की देखभाल पूरी तरह से नहीं कर पाया। आज मुझे उन पोधों की बात सुनकर ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसा हुआ है जो हम लोग नहीं जानते। इस बारे में मैंने अपनी तरफ से जानने की पूरी कोशिश की लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं बताया इसलिए महराज मेरा आप से अनुरोध है कि आप एक बार अवश्य वहाँ चले और स्वयम देखें हो सकता है वो आकाश चमपा आपको सारी बात बता दें मंत्री की पूरी बात ध्यान पूर्वक सुनकर राजा ने कहा ठीक है हम स्वयम चलेंगे और अपने साथ अपनी रानियों को भी लेकर चलेंगे हम सारे लोग वहाँ चल कर देखेंगे मंत्री जी समझ नहीं पा रहे थे कि अब वो क्या करीं उन्होंने फिर से कोशिश करते हुए महराज से कहा कि महराज यदी आप उनकी सूरत नहीं देखना चाहते तो ना देखें लेकिन उन्हें अपने साथ अवश्य लेकर चलें क्योंकि महराज मुझे लगता है राज महल में कुछ शद्यंत्र हुआ है और उसका पता हमें नहीं चल पाया है महराज मुझे दुख है कि अंजाने में मैं भी इस शद्यंत्र में शामिल हो गया हूँ इसलिए तो चमपा और बांस ने मुझे जिम्मेदारी नहीं निभाने वाला इनसान कहा इसलिए महराज आप मेरी इतनी सलाह मानकर मुझे पर उपकार कीजिए हो सकता है इससे मुझे अपनी भूल सुधारने का अवसर मिले और मेरे किसी अंजाने पाप का प्रायश्चित हो जाए मंतरी की भावनाओं को समझते हुए महराज ने कहा की ठीक है मंतरी जी अगर आप उन्हें साथ ले जाना चाहते हैं तो ले जा सकते हैं लेकिन इतना ध्यान रहे की वो मेरी नजरों के सामने ना आने पाए इस प्रकार राजा और मंतरी के बीच आकाश चमपा के पास जाने का दिन और समय तै हो गया राजा और मंतरी के वहां जाने की तयारी होने लगी निश्चित दिन पर और नियत समय पर राजा अपनी रानियों के साथ आकाश चमपा का रहस्य जानने के लिए निकल पड़े आगे आगे रत में स्वयम राजा उनकी पट्रानी तथा पीछे पांच रानियों की पाल की थी उनके कई प्रमुक सभा सदस्य भी उनके साथ जा रहे थे राजा के आदेशानुसार छोटी रानी राजलक्षमी को दासियों के साथ जाना था परंतु मंत्री जी ने उनके जाने की व्यवस्था अपने परिवार के साथ की थी और पूरे सम्मान सहित एक पालकी में अपने परिजनों के साथ उनकी यात्रा सुनिश्चित की मंत्री जी को कही न कही अब भी अपने आप पर गलानी आ रही थी की उन्होंने गर्भ अवस्था में रानी की पूरी तरह से देखभाल नहीं की थी और उन्होंने रानी के प्रसव की सही व्यवस्था नहीं की थी उन्हें पूर्ण विश्वास हो गया था कि रानी ने राजा को धोखा नहीं दिया है उनके साथ चल हुआ है प्रसफ तो अवश्य हुआ है लेकिन इसके साथ ही छोटी रानी राजलक्ष्मी राजमहल में किसी गहरे शड्यंत्र की शिकार हुई है राजा का काफिला गाव की तरफ चल दिया और गाव के पास आकर रुका वन के बाहर गाव की सीमा पर पढ़ाव डाला गया गाव के ग्रामेन राजपरिवार के स्वागत में जुट गए अगली दिन प्रातहकाल ये काफिला आकाश चमपा के पास पहुँचा और सभी लोग उनके चारों और घेरा डाल कर बैठ गए आज भी आकाश चमपा के फूल जमीन पर बिखरे हुए थे और उनमें से निकल रही मनमोहक सुगंधित हवा पूरे वातावरण को सुगंधित कर रही थी चमपा की सुगंध से वहाँ उपस्थित सारे लोग उल्लासित थे अब राजा भी आकाश चमपा के रहस्य को जानने के लिए बेताब थे सभी छे रानियां राजा के पास बैठी थी परन्तु सिर्फ छोटी रानी राजलक्ष्मी उनके पास न बैठ कर मंत्री जी की पत्नी के साथ बैठी थी तभी पत्रानी ने महराज से कहा महराज यदि आपकी आग्या हो तो मैं कुछ फूल ले लूँ राजा ने कहा हां रानी साहिबा क्यू नहीं आप अवश्य फूल तोड़िये तभी दूसरी रानी ने कहा महराज मेरी भी फूल तोड़ने की बहुत इच्छा हो रही है इनकी सुगंद इतनी अच्छी है कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रही हूँ आप आदेश दे तो मैं भी कुछ फूल ले लूँ तभी तीसरी रानी भी अनुरोध करने लगी राजा देख रहे थे कि सभी रानिया फूल चुनने के लिए बहुत उत्साहित है इसलिए उन्होंने सभी को आग्या दे दी लेकिन राजा ने पहले छटे नंबर की रानी को फूल चुनने के लिए निर्देश दिया उन्होंने पत्रानी से कहा कि यह आप सबसे छोटी है इसलिए सबसे पहले उन्हें फूल चुनने का अवसर दीजिए महाराज की बात मानते हुए बड़ी रानी ने कहा ठीक है छटे नंबर की रानी पहले तुम फूल ले लो रानी फूलों के पास गई और उसने चमपा के फूलों को तोड़ने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया तभी चमपा के फूल से आवाज आई रानी आप रुखिये आप हमारी आग्या के बिना इस तरह हमारे फूल नहीं तोड़ सकती आवाज को सुनते ही रानी के हाथ जहां थे वहीं रुख गए आसपास बैठे सभी लोग भी इस आवाज को सुनकर दंग रह गए तभी चमपा के पौधे से आवाज आई चमपा के पौधे ने बांस के पौधे से पूछा की बांस भाईया हमारी सौतेली छोटी मां हमारे फूल तोड़ने आई है मैं टूटू या लगू आकाश बांस के पौधे में से आवाज आई बहन चमपा, लग जा आकाश, ये तो तुम्हें चुने योग्य भी नहीं है क्या तुम्हें याद नहीं कि इन्होंने हमारी मां के साथ कैसा अत्याचार किया है? इसलिए बहन इनके बारे में मत सोच और लग जा आकाश इसके साथ ही चमपा की डालियां ऊपर उठने लगी और आकाश को चुने लगी निराश होकर महरानी वापस आकर अपने स्थान पर बैठ गई इसी प्रकार से पांचवी, चौथी, तीसरी और फिर दूसरी रानी भी हार मानकर अपने स्थान पर बैठ गई इसके बाद आई सबसे बड़ी रानी, उन्होंने अपने हाथ पौधे की ओर बढ़ाए, परंतु पहले ही कहा, सभी सुने, मैं इस राज्य की महारानी और महाराजा की पट्रानी हूँ इस राज्य में जो कुछ भी है, उन सबका उप्योग सबसे पहले या तो मैं करती हूँ, या वे मेरी अनुमती से किसी और को प्राप्थ होता है इसलिए चम्पा अपनी डाली को नीचे जुका, और मुझे फूल तोड लेने दे इस बार चम्पा की डालीों से आवाज आई, भईया बांस, हमारी सौतेली मां हमें फूल देने के लिए चेतावनी के साथ धमका रही है हमें अपना आदेश मानने के लिए कह रही है तुम क्या कहते हो? हमें इनका आदेश मानना चाहिए या नहीं? बांस बोला ना बहना, तुम्हें आदेश देने का इनके पास कोई अधिकार नहीं है ये पत्रानी है राजा की और अपने राज्य की और हम इनके राज्य की प्रजा नहीं है और हम कोई वस्तू भी नहीं है जो इनके उप्योग में आना आवश्यक हो और क्या तुम्हें याद नहीं है कि इन्हीं के आदेश से तो सारा काम हुआ है इन्होंने ही तो हमारी मां को सबसे ज्यादा दुख दिया है और इन्होंने ही हमें वन में भेज कर हमारी मृत्यू का रास्ता तयार किया था ये तो महरानी बनने के लायक भी नहीं है रानी और महारानी राज्य की जनता की मा होती है इसलिए पूरी प्रजा भी उनकी संतान बनकर उनके आदेशों का पालन करती है परंतु इन्होंने तो माता होने का अपना कर्तव यही नहीं निभाया ये तो हमारी संहरक हैं हमें मारने वाली है इन रानियों के हाथों में तुम अपने सुगंधित फूलों को कैसे दे सकती हो इसलिए बेहन तुम जुकना मत तुम आकाश में ही रहो तुम्हें इनका स्पर्श भी नहीं होने देना चाहिए सभी के सामने ये सभी बाते सुनकर बड़ी रानी का सर लज्जा से जुख गया राज्य के सभी सभासदों राज्य की जनता और ग्रामीनों के समक्ष उनका इतना अपमान हुआ जो उन्हें बिलकुल भी अच्छा नहीं लगा परन्तु वे इस पौधे को कोई दंड भी तो नहीं दे सकती थी उसकी इच्छा तो ये हो रही थी कि बांस और चम्पा के पौधे के टुकडे टुकडे करवा दें लेकिन वो मजबूर थी इसलिए चुपचाप आकर अपने स्थान पर बैठ गई अब चम्पा की डालियां वापस पहले की तरह पहले वाली अवस्था में सामान्य उंचाई पर आ गई अब राजा खुद उठे और फूल तोड़ने के लिए आगे बढ़े जब उन्होंने चम्पा के पौधे के पास जाकर फूल तोड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए तभी चम्पा के पौधे से आवाज आई नाना महाराज आप ये भूल कभी मत कीजिएगा आपको फूल तोड़ने से रोखने के लिए मैं अपने भाईया से अनुमती नहीं लूंगी यदि भाईया अनुमती दे भी देंगे तो भी मैं आपके हाथों में नहीं आऊंगी इसलिए आप अपने हाथ पीछे ही रखिए फूल तोडने का विचार त्याग दीजिए राजा आश्चर्य चकित होकर सोचने लगे आखिर ऐसा क्या हुआ कि उनको रोखने के लिए चमपा अपने भाईयों से भी अनुमती नहीं लेगी और बिना अनुमती के ही रोख देगी उन्होंने पूछा मैं इस देश का राजा हूँ तुम मुझे ये बताओ कि जब मैंने कभी भी किसी के साथ अन्याय नहीं किया मैं अपनी प्रजा को अपनी संतान मानता हूँ और संतान की तरह उनकी देखभाल भी करता हूँ मैंने कभी किसी पश्यू पक्षी को भी तकलीफ देने की नहीं सोची फिर तुम ऐसा क्यूं कह रही हो इस बार चमपा के पौधे से आवाज आई की आप अपनी पूरी प्रजा को संतान मानते हैं परन्तु आप उसी पर विश्वास करते हैं जो दूसरे आपसे कहते हैं आप स्वयम कभी भी सच्चाई जानने की कोशिश नहीं करते आपने प्रजा को संतान माना लेकिन आपने आपकी अपनी संतान की खोज खबर करने की कभी भी कोशिश नहीं की आपने कभी यह जानने की कोशिश नहीं की की, आपकी अपनी संतान कहां है? आपकी अपनी संतान कैसी है? आप ही बताए, क्या कभी आपने ये सब जानने का प्रयास किया? आप अपने राज्ये की सुरक्षा करने की बात करते हैं, लेकिन आप तो अपनी गर्भवती पत्नी की सुरक्षा नहीं कर पाएं आपने एक सच्ची नारी का विश्वास नहीं किया और उन्हें धोखे बाद्स कहकर नौकरानी बना दिया इस प्रकार हमारी मृत्यू के सहंत्र में आप भी शामिल हो गए महाराज जब आप अपनी पत्नी को ही सुरक्षा नहीं दे पाएं तो किसी और को क्या सुरक्षा दे पाएंगे? राजा ने पूछा तो क्या अब आपके फूलों को कोई नहीं तोड़ पाएगा? चमपा के पौधे ने कहा ये जानने का अधिकार आपको नहीं है इसलिए आप वापस जाएं और अपने राज्य का संचालन करें युद्ध लड़े आपकी प्रजा आपकी संतान अवश्य है लेकिन उस प्रजा की उस संतान की देखभाल करने के कारण आप अपनी संतान की अपने होने वाले बच्चों की रक्षा नहीं कर पाएं इसलिए आप यहां से जाएए राजा के पास कहने के लिए अब कोई शब्द नहीं थे इसलिए वो अपने स्थान पर आकर चुपचाप बैठ गए अब मंत्री जी ने राजा से कहा महाराज अब आप यदि आदेश दें तो हम छोटी रानी राजलक्षमी को एक बार फूल तोडने के लिए पौधे के पास भेज दें राजा कुछ उत्तर देते उससे पहले ही पत्रानी बोल उठी पत्रानी ने कहा मंत्री जी जो फूल महाराज के हाथों भी नहीं तूटे वो इस धोखे बाज के हाथों कैसे तूटेंगे मंत्री जी ने प्रश्नवाचक दृष्टी से महाराज की ओर देखा चम्पा के पोधे से अब तक की हुई इतनी बातों से राजा के मन में भी शंका पैदा होने लगी थी उनके मन में भी कहीं न कहीं यह विचार आने लगा था कि कहीं रानी राजलक्ष्मी के साथ सच में कोई शद्यंत्र तो नहीं हुआ था उन्होंने अपनी शंका दूर करने का निर्णए लिया और फिर उन्होंने इसके लिए मंत्री जी को अनुमती दे दी राजा ने मंत्री को अनुमती देते हुए कहा ठीक है मंत्री जी आप रानी राजलक्ष्मी को चम्पा के पौधे के पास ले जाए अब मंत्री जी रानी राजलक्ष्मी को फूल तोड़ने के लिए कहते हैं रानी उठती है और देखती है कि चम्पा के पौधे की डालियां आकाश की काफी उचाई पर है ये देखकर वह कहती हैं मंत्री जी मेरे हाथ वहां इतनी उचाई पर कैसे पहुँचेंगे मंत्री जी ने कहा रानी जी आप एक बार वहां पर जाकर तो देखिए आपसे पहले इतने लोगों ने कोशिश की है इतने लोग फूल को नहीं तोड़ पाए अभी अभी आपने देखा कि महराज भी फूल नहीं तोड़ पाए इसलिए आप घबराइए मत यदि आपसे भी नहीं तूटेगा तो क्या हुआ छोड़ दीजिएगा लेकिन आप चलिए तो सही जब मंत्री जी ने रानी को इस प्रकार समझाया तो रानी हिम्मत करके चलती हुई चमपा के पौधे के पास आई और उसने अपने हाथ बढ़ा कर अपने पास से जाते हुए चमपा के पौधे के तने को छुआ और उसे बहुत प्यार से सहलाया रानी को लगा जैसे उस पर्ष से उन्हें सुख मिल रहा है असीमानंदा रहा है वो पौधे को सहलाती रही पौधे से आवाज आई है भाया बांस आवाज उसकी रुंधी हुई थी बांस ने कहा बहन चमपा तुम रो रही हो चमपा ने कहा हमारी मा फूल लेने आई है उन्होंने मेरा बहुत ही प्यार से स्पर्ष किया है उनका प्रथम कोमल स्पर्श पाकर मैं आनन्दित हो गई इसलिए मेरा हृदय भावक हो गया और आज मैं द्रवित हो गई हूँ आप मुझे आदेश दें कि अब मैं क्या करूँ? मेरी तो इच्छा हो रही है मैं अपनी मा के चरणों में अपने सारे फूल समर्पित कर दूँ इस पर सभी बांस के पौधों से एक साथ आवाज आई हाँ बहन चमपा बिलकुल सही है तुम्हारा दिल जो कह रहा है वही करो मा के चरणों में तो स्वर्ग है मा के चरणों का स्पर्श कर लूँ इस आवाज के साथ ही सभी ने बड़ी है रानी से देखा की सारी डालियां जुक कर रानी के चरणों को चूकर रानी राजलक्ष्मी के चारों और पैल गई उसके ऊपर चमपा के फूलों की वर्षा हो रही थी रानी राजलक्ष्मी के सिर से पाओं तक चमपा के पुष्प भरे हुए थे और रानी आंसू बहाते हुए चमपा की डालियों को अपने हाथों से पकड़े सहलाती जा रही थी रानी राजलक्ष्मी की आँखों से आंसू बहने लगे ये देखकर सभी राज्य कर्मचारी, सभासद और ग्रामेन भावक हो गए सबकी आँखों से आशू बहने लगे राजा ने उठकर उन पौधों से पूछा तुम ये बताओ कि तुम कौन हो तुम देव हो, किन्न हो या किसी अन्य लोग के प्राणी हो तुमने किसी को भी अपने फूलों को छूने भी नहीं दिया परन्तु अब छोटी रानी की बाहों में बंध कर उनके उपर पुष्प वर्षा कर रही हो इसका क्या मतलब है? इसके पीछे क्या कारण है? मुझे बताओ मैं इसके बारे में विस्तार से जानना चाहता हूँ इस बार चम्पा ने कहा, राजन मैं और ये छे बांस आपकी और छोटी रानी की ही संतान है हम साथ भाई बहनों का जन्म एक साथ हुआ था मुझसे बड़े छे भाई और मैं सबसे छोटी बहन थी हमारे जन्म के समय हमारी मा प्रसव के समय बहुत अधिक पीरा में थी हमारी मा ने आपकी पत्रानी और इस राज्य की महरानी से अपनी सहायता करने के लिए निवेदन किया तो पत्रानी ने हमारी मा को कोठी में मुह डाल कर खड़ी हो जाने के लिए कहा था वो कोठी बहुत उची थी उची होने के कारण मेरी माने जो पानी पीने का घड़ा था उसमें अपना सिर डालने की कोशिश की लेकिन उस घड़े का मूह भी छोटा होने के कारण उनका सिर तो अंदर नहीं गया परंतु वे घड़े के उपर सिर रखकर दर्द से कराहती रही उनकी परेशानी को देखने के बाद भी उनकी सहायता किसी नहीं की इश्वर की कृपा से हम साथ भाई बहन का जन्म उसी अवस्था में हो गया महारानी ने तो सोचा था हमारी माँ अपने सिर को कोठी में रखेगी और उचाई से हमारा जन्म होगा और उचाई से गिरने के कारण हम बच्चों की मृत्यू हो जाएगी परंतु ऐसा नहीं हो सका और हम सब जीवित रहे परंतु मा उस अवस्था में दर्द से बिहोश होकर भूमी पर गिर पड़ी थी तब महारानी ने एक दाई को बुलाया महारानी ने उस दाई को पैसों का लालच देकर हमें मारकर जंगल में जमीन में दबाने के लिए कहा दाई को भेजने के बाद कुछ इट पत्थर के टुकड़ों को वहां हमारी मा के पास रख दिया जिससे हमारी मा को कभी पता नहीं चला की हम लोगों ने जन्म लिया था वो कभी भी समझ नहीं पाई की उनके बच्चे आखिर गए तो कहा गए आपने भी दूसरों की बातों पर विश्वास करते हुए उन्हें धोखे बाद कहा इसके बाद राजा ने उनसे पूछा कि जब दाई ने तुम लोगों को मार कर जमीन में दबा दिया था तो फिर तुम लोग पौधे कैसे बन गए इस पर चमपा कहने लगी महाराज इश्वर की लीला बड़ी विचित्र है जब दाई हमें लेकर आई तो अचानक जोरों की आंधी आ गई वे दाई हमें मार कर राजमहल के बगीचे में ही दबाना चाहती थी परंतु राजमहल के बगीचे में उसे ऐसा करते हुए कोई देख न ले इसी डर की वजह से वो हमें लेकर इस वन में चली आई यहां आने पर जब वो कुदाल से मिट्टी खोद रही थी तभी आकाश मार्ग से परियों की रानी अपनी सक्षियों के साथ वन भ्रमन के लिए आ रही थी जब उनकी दृष्टी हम पर पड़ी तो उन्होंने हमें उठा लिया और उनकी शक्तियों के असर से बहुत जोर की आन्धी चल पड़ी दाई हमें खोजती रह गई हमारे नहीं मिलने पर उसने सोचा शायद हम भयनकर आन्धी में कहीं उड़ गए हैं इसलिए महल में जाकर उसने महरानी से जूट बोल दिया की उसने हमें मार कर जमीन के अंदर दबा दिया है क्योंकि उसे डर था कि सच्चाई जानकर महरानी उसे मरवा देंगी दाई के वहां से जाने के बाद परियों की रानी ने मेरे छह भाईयों को बांस में बदल दिया और मुझे चम्पा के फूल का पौधा बना दिया उनकी क्रिपा से हमें सभी बाते याद हैं और हम सभी को पहचान कर उनके अनुसार अपना व्यवहार कर पा रही हैं और मानव की आवाज में बोल पा रही हैं। राजा कहने लगा, तो क्या तुम लोग अपने असली रूप में नहीं आ सकते? चम्पा कहने लगी महराज, हम अपने असली रूप में आ सकते हैं। अगर हमारी मा सभी बांच से एक-एक पत्ती और मेरे पौधे से एक पत्ती लें। फिर इन सभी साथ पत्तियों को गोलाई में रखकर परियों की राणी का नाम लेकर प्रार्थना करेंगी और कहेंगी हे परी राणी मेरे बच्चे मुझे वापस कर दो तो हम सभी पुनय अपने असली रूप में आ जाएंगे। उसकी बात सुनते ही राणी राजलक्ष्मी ने बांस और चमपा के पौधों से एक-एक पत्ती ली और उन्हें गोलाई में सजाया और स्वयम उनके समक्ष बैठ गई और हाथ जोड़कर पूरी श्रद्धा के साथ बोली हे परी राणी। मैं पूरी जिंदगी आपकी सेवा करूंगी, आपकी पूजा करूंगी। फिर भी आपके उपकार का मैं प्रतिकार नहीं कर पाऊंगी। आपने मेरे ऊपर इतना बड़ा उपकार किया है, आपने इतने दिन मेरे बच्चों को संभाल कर रखा, अब कृपिया इन्हें मेरे आचल में डाल दो, मा परी रानी मुझे मेरे बच्चों से मिला दो। आश्चर्य पलभर में देखा गया, बांस के पौधे और चम्पा का पौधा विलीन हो गया, वहां पर लगभग पांच छे वर्ष के उमर के छे बालक और एक बाली का उपस्थित दिखे। रानी और राजा ने आगे बढ़कर सभी बच्चों को अपनी बाहों में समेट लिया। रानी राजलक्ष्मी की तो हिचकियां ही बंधी हुई थी, वह तो रोए जा रही थी। राजा भी बच्चों को अपने सीने से लगाए, अपनी आँखों से अश्रू वर्षा किये ज रहे थे। गांव की जनता सभासद सभी रानियां बिलकुल मौन होकर ये द्रिश्य देख रहे थे। कुछ देर के बाद जब राजा होश में आए, तब उन्होंने वही पर अपना दर्बार लगा दिया और गांव दर्बार में पहला राज्य आदेश दिया कि सभी छे रा रानिया रानी बनने के योग्य नहीं हैं। इसलिए आज से और अभी से मैं इनका परित्याग करता हूँ। छोटी रानी राजलक्ष्मी को इतने दिन जो कष्ट सहन करने पड़े, उसके लिए मैं उनसे क्षमा मांगता हूँ और उन्हें अपनी पट्रानी बनाता हूँ। शेश सभी छे रानियों को राजकुमारों और राजकुमारी की हत्या के शद्यंत्र रचने के लिए दोशी मानते हुए, उन्हें मृत्यू दंड दिया जाता है। महाराज ने अपने महमंत्री से कहा, मंत्री जी, मेरे आदेश का तुरंत पालन किया जाए। रानी राजलक्ष्मी जो अब तक अपने बच्चों को अपनी बाहों में समेटे अपने सीने से लगाए बैठी आंसू बहा रही थी। उसने अचानक से अपना सिर उठाया और कहा, महाराज, आज मेरे लिए प्रसन्नता का बहुत बड़ा दिन है, क्यूंकि आज मेरे बच् मेरा एक अनुरोध है, आप मेरा यह अनुरोध स्विकार कर लीजिये कि बड़ी रानियों को मृत्यू दंड ना दे। अन्यथा इनका दोश हमारे बच्चों, हमारे राज्य और राज्य की जनता पर हमेशा के लिए ग्रहन की तरह चाया रहेगा। इसलिए महराज इन सब को क्षमा कर दीजिये। राजा ने कहा, रानी, आपका दिल बहुत विशाल है। इसमें सब के लिए क्षमा है। परंतु राजकार्य में क्षमा करने से दोशी दूसरी बड़ी परेशानी खड़ी करते हैं। इसलिए इनहे क्षमादान तो नहीं दिया जा सकता, परंतु आपके अनुरोध पर इनका दंड कुछ कम करके आजीवन कारावास में बदल रहा हूं। जब तक ये जिन्दा रहेंगी, कारावास में रहेंगी। इस कारावास में इनहीं एक समय का भोजन मिलेगा, परंतु कारावास के बाहर ये एक पल के लिए भी निकल नहीं पाएंगी। यही इनका दंड होगा। इसके बाद राजा और रानी राजलक्ष्मी ने सभी ग्रामीनों को अपनी तरफ से कई उपहार दिये और सभी मंत्रियों और दास दासियों के साथ राजधानी लोट आए। आते समय द्रिश्य बदल चुका था। राजा के साथ रत में रानी राजलक्ष्मी थी। उनके साथ ही बच्चे घोडे पर सवार थे और छे रानियां बंदी की अवस्था में सैनिकों के बीच चलती हुई पैदल राजमहल की ओर जा रही थी। राजमहल पहुँचने पर उन्हें कारावास में डाल दिया गया। राजा रानी राजलक्ष्मी के साथ सुख पूर्वक साथ बच्चों और राज्य की जनता का पालन करते हुए अपना जीवन बिताने लगे। रानी राजलक्ष्मी के दिन जैसे फिर भगवान की कृपा से वैसे ही राज्य के सभी लोगों के जीवन में भी खुशियां आ गई। भगवान अच्छों के साथ हमेशा अच्छा करते हैं। बुरे काम का परिनाम बुरा ही होता है। दोस्तों हमारी यह कहानी यहीं पर समाप्त होती है। आशा करते हैं आपको हमारी यह कहानी पसंद आई होगी। आपको हमारी यह कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। आपको हमारी ये कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को अंध तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद